पिछले वीडियो में हमने एक अंक, दो अंक, तीन अंक तथा चार अंक के प्रश्नों की चर्चा की। आज हम पाँच अंक के प्रश्नों की चर्चा इस चौथे भाग में करेंगे। तो जिसमें बाईसवां प्रश्न हमें निम्न समीकरण के मूल ज्ञात करना है। समीकरण निकाय दिया गया है x धन एक बटे एक्स बराबर तीन, जहाँ पे x का मान शून्य के बराबर नहीं है। इस प्रश्न में हमें x धन एक बटे एक्स बराबर तीन ज्ञात है। इसे हम सरल करते हैं। हर काम एलसीएम लेते हुए हल करें तो x घात दो धन एक बटे एक्स बराबर तीन हमें मिल जाएगा, जिससे हमें पक्षांतर करने पर तिर्यक गुणा होगा। तो यहाँ हमें एक्स स्क्वायर धन एक बराबर तीन एक्स मिलेगा और इसके बाद हमारा पक्षांतर करने पर समीकरण तैयार हो जाएगा वर्ग समीकरण एक्स घात दो ऋण तीन एक्स धन एक। अब यदि हम तुलना करें तो ध्यान से देखने पर हमें यहाँ से ए का मान एक मिलता है, बी का मान ऋण तीन और सी का मान एक प्राप्त होता है। अब हम जो हमारा सूत्र है वर्ग समीकरण को हल करने का, उस सूत्र में हम ए बी सी के मान रख दें तो यहाँ हमारा सूत्र ऋण बी धन ऋण करणी बी का वर्ग ऋण चार ए सी बटे दो ए, तो इसमें मान रखने पर ए बी सी के इस तरीके से मान रख दिए हमने और फिर सरल किए तो तीन धन ऋण करणी नौ ऋण चार बटे दो, अर्थात हमें मिल जाएगा तीन धन ऋण करणी पाँच बटे दो। अतः हम यदि अलग अलग चिन्ह ले लें तो हमें दो मूल प्राप्त हो जाएंगे, एक धनात्मक लेने पर x बराबर तीन धन करणी पाँच बटे दो और एक ऋण चिन्ह लेने पर हमें मिलेगा तीन ऋण करणी पाँच बटे दो। इस प्रकार से यहाँ अंकों का विभाजन आप देख रहे हैं कि पाँच अंक का प्रश्न था, यहाँ समीकरण के मूल बनाए गए तो पहला समीकरण बनाने पर एक अंक मिला, फिर उसमें हमें ए बी सी के मान लिखने पर तीसरा अंक हमें जो सूत्र था उसे लिखने पर प्राप्त हुआ। इस प्रकार से समीकरण निकाय को यदि हम हल कर लेते हैं आगे तो हमें आगे एक अंक और इस प्रकार दोनों मूल लिखने पर एक अंक मिलते हैं। पाँच नंबर इस प्रकार से इसमें डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। अथवा हमें दो ऐसे क्रमागत विषम पूर्णांक धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करना है जिनके वर्गों का योगफल 290 है। तो मान लेते हैं कि दोनों धनात्मक विषम क्रमागत विषम पूर्णांक क्रम से x तथा x धन दो हैं। तो प्रश्न के अनुसार दोनों के वर्गों का योगफल, यहाँ पे वर्ग का योगफल 290 के बराबर है। इसे हम सरल कर लें। सरल करने पर हमें समीकरण निकाय कुछ इस प्रकार से प्राप्त हो जाता है। ये हमारा समीकरण निकाय मिल गया, x की घात दो धन दो एक्स ऋण एक सौ तिरतालीस। यहाँ हम ए बी सी के मान निकाल लें तो ए का मान यहाँ से एक, बी का मान दो और सी का मान ऋण एक सौ तिरतालीस मिल जाता है। समीकरण द्विघात समीकरण का जो सूत्र है हमारे पास ऋण बी धन ऋण करणी बी का वर्ग ऋण चार ए सी बटे दो ए में इसका यदि मान रख दें तो मान रखने पर हमें कुछ इस प्रकार से हल मिलता है। और फिर इसे आगे और सरल कर दें तो हमें ऋण दो धन ऋण करणी पाँच सौ छिहत्तर बटे दो अर्थात इसका वर्गमूल ले लें अपन। वर्गमूल लेने पर यहाँ हमें मिल जाएगा ऋण दो धन चौबीस, यदि हम धनात्मक चिन्ह लेते हैं तो और सरल करने पर बाईस बटे दो अर्थात हमें ग्यारह मिल जाएगा। और इसी तरीके से ऋणात्मक चिन्ह लेते हैं तो ऋण दो ऋण चौबीस अर्थात ऋण छब्बीस बटे दो ऋण तेरह हमें यहाँ प्राप्त हो जाता है। हम यदि धनात्मक पूर्णांक की बात कर रहे हैं तो वह पूर्णांक हमारा ग्यारह है और दूसरा पूर्णांक हम ग्यारह धन दो अर्थात तेरह हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार यदि हम उत्तर की जांच करें तो दोनों समीकरण के वर्गों का योगफल 290 होना चाहिए। तो हम 11 का वर्ग और 13 का वर्ग करके चेक करते हैं तो यहाँ प्राप्त हो जाता है हमें 290 के बराबर। इस प्रकार हमारे अंकों का विभाजन यहाँ पे आप देखिए किस प्रकार से हुआ है। एक अंक यहाँ पे हमें प्राप्त हो रहा है, दूसरा अंक हमें यहाँ प्राप्त हो रहा है और तीसरा अंक हमें आगे की ओर प्राप्त हो रहा है, चौथा अंक भी, और इस प्रकार अंत में पांचवा अंक भी हमें प्राप्त हो गया। तेईसवें प्रश्न की जिसमें ज्ञात है कि साइन ए बराबर तीन बटे चार है तो कॉस ए और टेन बी का मान ज्ञात करना है। तेईसवें प्रश्न में कि साइन ए बराबर तीन बटे चार अर्थात लंब बटे कर्ण, यदि हम कॉस ए वाले सूत्र में देखें सर्वसमिका में करणी एक ऋण साइन स्क्वायर है, इसमें मान रखें तीन बटे चार तो हमें कॉस ए का मान मिल जाता है करणी सात बटे चार। और इसी तरीके से टेन ए का सूत्र हम जानते हैं कि टेन ए बराबर साइन ए बटे कॉस ए, तो दोनों के मान हमें ज्ञात है। चार से चार कैंसिल हो जाता है तो तीन बटे करणी सात हमें इसका मान मिल जाता है। एक अन्य विधि के द्वारा भी हम इसे हल कर सकते हैं जिसमें हमने बताया है कि यदि हम साइन ए बराबर तीन बटे चार यानी लंब बटे कर्ण ले ले तो पाइथागोरस प्रमेय से हम आधार यहाँ से इस करणी सात ज्ञात कर सकते हैं। और कॉस ए बराबर चूंकि आधार बटे कर्ण होता है तो करणी सात बटे चार और टेन ए बराबर होता है लंब बटे आधार, तो जिससे तीन बटे करणी सात प्राप्त हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक तेईस के अथवा में जो प्रश्न पूछा गया उसमें लिखा था two tan square forty five plus cos square thirty minus sine square sixty. इस प्रश्न में यदि हम टेन फोर्टी फाइव का मान एक, कॉस थर्टी का करनी तीन बटे दो और साइन सिक्सटी का मान करनी तीन बटे दो रखें तो इस प्रकार से इस समीकरण को हम इस प्रकार मान रखने पर प्राप्त कर सकते हैं। दो धन तीन बटे चार ऋण तीन बटे चार, ये दोनों आपस में कैंसिल होंगे तो यहाँ पर हल करने पर हमें दो मिल जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौबीस में पूछा गया, एक त्रिभुज एबीसी के समरूप एक त्रिभुज की रचना करनी है जिसकी भुजाएं त्रिभुज एबीसी की संगत भुजाओं की पाँच बटे तीन हो। सबसे पहले हम एक त्रिभुज एबीसी की रचना कर लें। इस त्रिभुज एबीसी की रचना करने के बाद यदि हम बिंदु बी से बी एक्स रेखा इस तरीके से हम यहाँ पे खींच लें और फिर इसके हम चूँकि तीन बटे पाँच की बात करें हैं तो पाँच भाग यहाँ पे बी वन बी टू प्रकार की सहायता से चाप काट लें। अब हम जो हमारा त्रिभुज B C A B C था उसमें बी सी भुजा को और आगे हम बढ़ा दें, फिर एक चाप यहाँ पर हम खींचते हैं इस तरीके से और फिर बी पर प्रकार रखकर पुनः एक चाप यहाँ पे खींचते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर प्रकार रखकर एक चाप यहाँ काटते हैं, फिर से यहाँ पर प्रकार रखकर दूसरा चाप यहाँ पे काट दें और इस प्रकार यदि हम बी थ्री से सी को मिला दें, इसी के समांतर हम बी फाइव से सी डैश को मिला दें। इसके बाद हम जो बिंदु प्राप्त हुए हैं उन बिंदुओं से एक चाप पुनः हम सी पर काटते हैं और इसी प्रकार से बिंदु सी डैश पर भी एक चाप काटते हैं हम और फिर यहाँ पर प्रकार रखकर एक चाप यहाँ काट दें और यहाँ प्रकार रखकर एक चाप यहाँ काट दें। तो हम देखते हैं इस भुजा को आगे तक बढ़ाने पर ए बी भुजा को हम ए डैश तक बढ़ा दें तो ये हमारा ए सी के समांतर ए डैश सी डैश एक भुजा प्राप्त हो जाती है, जिससे हमारा ये एक त्रिभुज जिसके समांतर त्रिभुज हमें रचना करनी थी तीन बटे पाँच की, उसका निर्माण हो जाता है। इसके बिंदु हम रचना के चरण कुछ इस प्रकार से लिख लेते हैं। यहाँ हम बी सी से शीर्ष ए के दूसरी ओर बी एक्स किरण किरण खींच लेते हैं। दूसरा बिंदु, अब B one B two B three B four B five समान दूरी पर बी एक्स चाप खींच लेते हैं और बी थ्री से सी को मिलाएंगे और बी फाइव से होकर जाने वाली बी थ्री सी के समांतर एक रेखा बढ़ाए गए रेखाखंड बी सी को सी डैश पर प्रतिच्छेद करते हुए रेखा खींचेंगे।
फिर सी डैश से होकर जाने वाली सी ए के समांतर एक रेखा बढ़ाने पर रेखाखंड बी ए को ए डैश पर प्रतिच्छेद करते हुए एक रेखा खींचेंगे। तब A dash B dash C dash अभीष्ट त्रिभुज होगा। अब इस त्रिभुज ए बी सी को और A dash B dash C dash की यदि तुलना करें तो ये समरूप होंगे, क्योंकि बी सी और बी डैश सी पाँच बटे तीन अर्थात ए बी बटे ए डैश बी, ए सी बटे ए डैश सी डैश और बी सी बटे बी डैश सी बराबर होगा तीन बटे पाँच। इसी प्रकार ए डैश बी बटे ए बी और ए डैश सी डैश बटे ए सी और बी डैश सी डैश बटे बी सी, ये सभी बराबर होंगे पाँच बटे तीन के। इस प्रकार से हमारे एक समरूप त्रिभुज की रचना हो जाती है। चौबीसवें प्रश्न के अथवा में जो प्रश्न पूछा गया था, रचना करनी थी, किसी चूड़ी की सहायता से एक वृत्त खींचना था। वृत्त के बाहर एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की रचना हमें करनी थी। सबसे पहले हम ओ को केंद्र मानते हुए एक वृत्त का निर्माण करते हैं। फिर हम यदि जो त्रिज्या है उसको हम आगे बढ़ाते हुए ले जाएं तो इस प्रकार से हमने इसको आगे बढ़ा दिया और फिर ओ और पी जो रेखाखंड है उसका हम अर्धक खींच लेते हैं इस प्रकार से, और फिर इन दोनों को आपस में हम मिला दें तो यहाँ पे हमारा एम बिंदु प्राप्त हो जाता है। इस एम बिंदु पर प्रकार की नोक रख के हम पुनः एक वृत्त का निर्माण कर लेते हैं और फिर इस पी बिंदु से जो हमारा वृत्त था दूसरा वाला उस पर स्पर्श रेखा हम खींच लेते हैं पी क्यू और पी आर। इस प्रकार रचना के पद हम लिखेंगे। ओ केंद्र वाले एक वृत्त की रचना करेंगे। वृत्त के बाहर स्थित पी बिंदु से ओ को मिलाएंगे, पी ओ को समद्विभाजित करेंगे, मध्य बिंदु एम ज्ञात होगा।
M को वृत्त का केंद्र मानते हुए दूसरे वृत्त का निर्माण करेंगे। यह वृत्त दिए हुए वृत्त के बिंदु P तथा Q पर प्रतिच्छेद करता है और जहाँ पे ये वृत्त प्रतिच्छेद करता है उसको हम आपस में मिला देंगे, अर्थात P को Q तथा R से मिलाएंगे और तब हमें PQ तथा QR दो स्पर्श रेखाएं प्राप्त हो जाएंगी। प्रश्न क्रमांक 25। इस प्रश्न में एक शंकु के छिन्नक जो 45 सेंटीमीटर ऊंचा के सिरों की त्रिज्याएं 28 और 7 सेंटीमीटर हैं, इसका आयतन हमें ज्ञात करना है। हमें ज्ञात है h बराबर 45 सेंटीमीटर, R1 का मान 28 सेंटीमीटर और R2 का मान 7 सेंटीमीटर। पाई का मान हमें बाईस बटे सात है, तो शंकु के जो छिन्नक का आयतन है एक बटे तीन पाई एच आर वन का स्क्वायर धन आर वन आर टू धन आर टू का स्क्वायर। इसमें हम यदि मान रख देते हैं तो हमें प्राप्त हो जाता है बाईस बटे सात गुणित पंद्रह सात सौ चौरासी धन एक सौ छियानवे धन उनचास। अब इसके बाद इसे हम आगे सरल कर लें तो ये हमें इस तरीके से प्राप्त हो जाता है बाईस गुणित पंद्रह गुणित एक सौ सैंतालीस बराबर अड़तालीस हज़ार पाँच सौ दस घन सेंटीमीटर इस छिन्नक का आयतन होगा। अंकों का विभाजन आप देख ही रहे हैं कि कहाँ पे अंक हमें प्राप्त हो रहे हैं। एक अंक यहाँ मिला, दूसरा यहाँ मिल गया और इसी प्रकार से तीसरा अंक हमें यहाँ मिल गया है, चौथा अंक ये मिल गया और अंत में जब हमारा आंसर आ गया है तो पांचवा अंक हमें यहाँ मिल गया। अगला प्रश्न है, पानी से भरी हुई टंक एक अर्ध गोलाकार टंकी को पाइप द्वारा तीन सही चार बटे सात लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है। यदि टंकी का व्यास तीन मीटर है तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी, जबकि पाई का मान बाईस बटे सात लेना है। चूँकि पानी की टंकी अर्ध गोलाकार है जिसकी त्रिज्या हमें तीन बटे दो मीटर ज्ञात है, तो इस टंकी का आयतन दो बटे तीन पाई आर क्यू अर्थात हल करने पर हमें ये टंकी का आयतन निन्यानवे बटे चौदह घन मीटर प्राप्त हो जाता है। उस पानी का आयतन जिसे खाली किया जाना है, अर्थात अर्ध गोलाकार है इसलिए आधा कर दें तो एक बटे दो निन्यानवे बटे चौदह घन मीटर। अब इसे और सरल करें तो लीटर में यदि बदलना है तो एक हज़ार का गुणा करना पड़ेगा और गुणा करने पर हमें निन्यानवे हज़ार बटे अट्ठाईस लीटर प्राप्त हो जाता है, जिसको हम सरल करेंगे तो तीन सही चार बटे सात बराबर पच्चीस बटे सात लीटर पानी खाली होता है एक सेकंड में।
यह हमें ज्ञात है। और फिर इसके बाद हम निन्यानवे हज़ार बटे अट्ठाईस गुणित सात बटे पच्चीस कर दें तो उससे समय निकल जाएगा कि सोलह दशमलव पाँच मिनट में ये टंकी हमारी खाली हो जाती। छब्बीसवें नंबर के प्रश्न की, जिसमें विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा मोहल्ले के बीस परिवारों पर किए गए सर्वेक्षण के परिणाम स्वरूप विभिन्न परिवारों के सदस्यों की संख्या से संबंधित निम्नलिखित आंकड़े हमें प्राप्त होते हैं। परिवार की माप ज्ञात है हमें एक से तीन तीन से पाँच पाँच से सात सात से नौ नौ से ग्यारह। परिवारों की संख्या इसमें क्रम से सात, आठ, दो दो, एक है। तो इन आंकड़ों का हमें बहुलक ज्ञात करना है। जैसा कि प्रश्न में दिया गया है, परिवार की माप इस तरीके से और परिवार की संख्या। तो इन आंकड़ों में हम देख रहे हैं अधिकतम जो बारंबारता है वो आठ है। इसके सामने हमारी जो परिवार की माप है तीन से पाँच, इसके आधार पे हम L1 और L2 का मान निकाल लेते हैं। निम्न सीमा हमारी तीन होगी। इस प्रकार बहुलक का सूत्र यदि रखते हैं L धन एफ ऋण F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two into H, तब मान रखने पर हमें इस प्रकार से हल तीन धन आठ ऋण सात दो गुणित आठ ऋण सात ऋण दो गुणित दो के बराबर मिलेगा और इसको सरल करेंगे। सरल करने पर हमें दो बटे सात यहाँ पे मिल जाता है और फिर इसे हम हल कर लें तो लघुत्तम हमारा सात आता है और इस प्रकार से इक्कीस धन दो अर्थात यहाँ पे तेईस बटे सात अर्थात तीन दशमलव दो आठ छः इसका बहुलक हमें मिल जाता है। अथवा में जो प्रश्न पूछा गया था उसमें लिखा था कि दिए गए आंकड़ों में हमें समांतर माध्य की गणना करनी है, जिसमें वर्ग अंतराल दिया गया है दस से पच्चीस, पच्चीस से चालीस और चालीस से पचपन, पचपन सत्तर, सत्तर पचासी, पचासी सौ। इसमें विद्यार्थियों की संख्या दो तीन सात छः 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 ज्ञात है हमें। इसके आधार पर हम समांतर माध्य की गणना करते हैं। प्रश्न के आधार पर हमें जैसा कि समांतर माध्य की गणना करते हैं तो हम इसका मध्यमान ज्ञात कर लें। सबसे पहले तो मध्यमान ज्ञात करने के लिए दस से पच्चीस का मध्यमान हमारा दोनों में जोड़ने पर दो का भाग दे दें तो सत्रह दशमलव पाँच प्राप्त होगा। पच्चीस चालीस को जोड़ दें और दो का भाग दे दें बत्तीस दशमलव पाँच, इस तरीके से सैंतालीस दशमलव पाँच, बासठ दशमलव पाँच और आगे हमें बासठ दशमलव पाँच, सतहत्तर दशमलव पाँच, बयानवे दशमलव पाँच प्राप्त होता है।
और फिर यदि हम यहाँ पे जो हमारी बारंबारता है एफ़ और एक्स, इन दोनों का आपस में हम गुणा कर दें तो एफ़ एक्स ज्ञात होगा। एफ़ एक्स के लिए हम दो का गुणा जैसे सत्रह दशमलव पाँच में करते हैं तो पैंतीस, फिर उसके बाद तीन का गुणा बत्तीस दशमलव पाँच में करने पर संतानवे दशमलव पाँच, फिर सात में सैंतालीस का दशमलव पाँच का गुणा करने पर तीन सौ बत्तीस दशमलव पाँच, छः का गुणा करते हैं आप तो तीन सौ पचहत्तर दशमलव शून्य और फिर से सतहत्तर दशमलव पाँच में छः का गुणा कर दें चार सौ पैंसठ दशमलव शून्य और इसी प्रकार से छः का गुणा बयानवे दशमलव पाँच में पाँच सौ पचपन प्राप्त हो जाता है। अब हम इन सबको जोड़ लेते हैं तो जोड़ने पर हम देख रहे हैं यहाँ पे हमारा प्राय जो आवर आवृत्ति है उसका योग सम ऑफ़ एफ़ बराबर तीस प्राप्त होता है और जो गुणनफल था हमारा सम ऑफ़ एफ़ एक्स का 1860 कुल योग प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार से समांतर माध्य का यदि सूत्र रखा जाता है तो समांतर माध्य के सूत्र रखने पर एक्स बार बराबर सम ऑफ़ एफ़ एक्स बटे सम ऑफ़ एफ़ तो 1860 बटे तीस कर दें, कैंसिल कर दें या तीन का भाग दे दें तो ये बासठ बार चला जाता है। इस प्रकार से समांतर माध्य हमारा बासठ होगा। इसे हम अन्य विधि से भी हल कर सकते हैं जिसमें भी अंक मिलेंगे। यहाँ पे अंकों का वितरण आप देख चुके हैं कि किस प्रकार से तीन अंक ऊपर दिए गए हैं और फिर एक अंक और फिर ये एक अंक अंत में दिया गया है। तो ये हमारा वार्षिक परीक्षा 2019 में आया हुआ माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा हाई स्कूल सर्टिफिकेट में पूछा गया प्रश्न पत्र था। आगे भी हम इस प्रकार के प्रश्न पत्रों का विश्लेषण करते रहेंगे। धन्यवाद।